दोस्तों स्वागत है इससे पहले वाले वीडियो में आपको मैंने चिंते पुर्णी मंदिर दिखाया था माता का मंदिर अब यहां से आप ज्वाला जी जा रहे हैं ज्वाला जी यहां से करीबन 40-40 किलो मीटर है करीबन हम पहुंच जाएंगे जादा टाइम नहीं लेगा गंटे भर चे पहले एक गंटे चे पहले साथ पहुंच जाएंगे तो वहां पहुंचने के बाद मैं आपको ज्वाला जी मंदिर दिखाता हूं कि कि है कि टो अब बैठेवेटे-बहों हो कि जाने चे आच्छा है तो बढ़े को से बात्यर करते में चले ठोसे को जोली के बारे में बताता हूं ज्वाला जी कांस सक्थीठों में से एक है जो मन्दिर एकांशीटीबने से एक है diciendo चन्डीघर से लगबंख 20 किलमेटर कितना होगा वहाँ जो एक जो मंधिर है वहा पथर है उसमें एक जोध जलती मैं आपको इखाऊंगा डिवार है यह जो भी बोली डिवार टाइप में है यह पथर है वहां जोध जलती है आटोमेटिक एक जोच जलती है उसका सोर्स का अभी तक पता नहीं चला कि किस सोर्स से वो जल रहा है कोई है तो यह नहीं बता मैं आपको सारा दिखाऊंगा ज्वारा जिवी के मंदे में हम नीचे हम नीचे उत्रे थे गाड़ी हमने पार्किंग की पार्किंग में गाड़ी रखा और वहां से थोड़ा साब को पहजाल आना है मंदिर के लिए ज्वालाजी मंदिर के लिए 5700 साहत 500 मीटर आगे आना है तो आगे मंदिर है तो यह मंदिर का जाने के लिए 500 मीटर रसता है वह भी मैं आपको दिखाता हूं हम यहां पर जूते उतार देते हैं तो आपको मिल जाएंगे जूते रखने के लिए प्रसाद खरिदने के लिए काफी दुकाने हैं द्यावका को फ्री एप में सेवा मिल जाएंगी फ्री ऑफ सर्विस है तो यहां हम रख देते हैं सूज हमने जो खोले हैं तो यह सूज को हम यहां बॉक्स में डालके रखना है बॉक्स अवेलेबल है यहां पर यहां जूते रखके फिर प्रसाद अराम से ले सकते हैं कितने कितने के प्रसाद यह देर सो का है और यह राइसो का ने क्या फरक है इस एक यछे विए यदेले विए dai एक अ मेरे पीछे आप देख सकते हैं यह ज्वाला जी का मंदिर है और यह मंदिर के अंदर दर्शन के लिए जाना है तो मंदिर के अंदर दर्शन के लिए चलते हम आप देख रहे हैं वही मा ज्वाला जी हैं और मा ज्वाला जी के दर्शन साथ साथ जोतियों के रूप में हो जाता है मंदिर के अंदर माता के नो जोतियां हैं जिने महाकाली अन्नपुर्ना चंडी हिंगलाज बिद्दवासिनी महालक्समी सरस्थि अंभीका अजनी देवी के नाम से जाना जाता है इसको कहा रखना है पता नहीं जात्तर हम जात्तर है युश है प्रभी कि प्रवेष्टा जैसे पंडी जी ने बताया यहां ये माना जाता है कि ये च्छत्र जो है ये अकबर ने चड़ाया था जो कि सोने का था बाद में देवी ने इसे खंडिट कर दिया और कोई और ही मेटल ये बन गया तो ये थे माता ज्वाला देवी जी का मंदिर और ये जैसे के आपको मैंने पहले बताए ये एक सक्ति पीठ है इकाउन सक्ति पीठों में से एक है जहां पर देवी के जीव गीरे थे यहां पर जेवी के टांग गीरे थे तो ये सक्ति पीठ है काफी सद्धालो भक्त जन यहा यहीं पर मैं खतम करता हूँ मेरे अगले पार्ट में मैं आपको कहीं दूसरी जगह मिलूंगा तो बच्चे ट्रेवेल करें तो यह भी आपको देखना पड़ेगा